कि स्वागत है आप सभी का आपका पना यूट्यूब चनल आई टे गाइडलाइन में मैं हूं रांभी आश्यादब जैसा कि दोस्तों आप लोग लेका आज और मैं एक वीडियो लेकर आया हूं और थमनिल में भी आप लोग देख चुके होंगे मैं किस बात के चर्चा करने वाले हूं चर्चा करने वाला हूं आप लोग के सिलिबस पे आप लोग के एकजाम के नमबर पे ठीक है है तो यह वीडियो बहुत ही इंपोरेंट होने वाला और बीडियो मेंं सबसे पहले मैं काना चाहता हूं मैं कि विडियो आप लोग पूरा दिखिएगा और वीडियो देखने के बाद कि आप ही लोग हमें राय दीजेगा क्या सही है आप लोग के लिए या फिर गलत है आप लोग राय जितना विद्यारती देखेंगे जाएंगे उतना कॉमेंट जादा होना चाहिए कम नहीं होना चाहिए ठीक है जो आपकी मन में राय हो जो को आपके मन में विचार हो उस चीज़ को आप कॉमेंट जरूर करेंगे इसलिए कि हमारी मन में यह सवाल आया और आपके प्रति हम को लगा कि नहीं यह चीज़ गलत है तभी मैं आज यह वीडियो आप लोगो के लिए बना रहा हूं तो तमाम सारी बाते जानने के लिए अगर आप हमारे चैनल पहली बार बिजिट किये हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लिए इसलिए कि मैं आपको हम आप लिक लिए म आपको बुक दिखाता हूं ठीक है सबसे पहले मैं आपको बुक दिखाता हूं इसका लंबाई चोड़ाई मोटाई उचाई सभी देखिएगा ठीक है सिलेबस भी आप देखिएगा ठीक है टोटल सिलेबस का जो फर्स्ट की विद्यार थी होंगे फर्स्टीजर की हिसाब स से देखेंगे जो सेकेंडिर की विद्यार थी है सेकेंडिर के साब से दिन के दो सलगा कोर्स है वह अपने हिसाब से देखेंगे जो एक सलगा कोर्स हो अपने हिसाब से देखेंगे यह देखेंगे मैं खिताब देखा रहा हूं बट्सप कल्कुलेशन एंट साइंस का आप देख सकते हैं ठीक है यह निमी पैटन का बट्सप कल्कुलेशन एंड साइस इसका मोटाई देख लीजिए यह पूरा आपको पढ़ना है दो साल में खतम करना है ठीक है टोटल पेजे इसमें हैं मैं पेज का अगर एक वार चर्चा करूं तो मैं टोटल 111 पेज जो हमारा है ठीक है एक साल में 111 पेज एक साल में टोटल हमारा समझी के धाई 300 पेज़ का ये बूक है लग भग बग ठीक है इसमें कम बेसी हो तो नहीं कह सकते हैं और यह बट्स ऑफ कल्कुलेसन का निमी पेटन का बूक है आपका जो आपका से लेवस में चलता पांच बुक्य आपको चलता है जो पहला आपका बक्सप कल्कुलेशन है ठीक है यह बुक मैं आपको देखा दिया इसका मोटाई चुड़ाई लंबाई सब देख लिजिए सिलेबस जो आपका है एक साल में कितना लेशन पढ़ना है मैं यह भी बता अधर आऊं कि आपका एक इंजिंडीर इनगा नर्हमी कहीं रखा हूं मैं ठीक है यह Design आउजिणी ईंजिंडीर ट्राइंग का बुक आपको है यह मोटाई चुड़ाई लंबाई आप लोग देख सकते हैं क्या है नहीं ठीक है यह भी आप देख लिए आप देखीए कि इंपलाईटी सब्सक्र ? मैं कहीं प्रिक्रीत कां को कमी नहीं है फिर्टेक कांगि नहीं दिखाया हूँ इसलिक प्रेटर किंसे नहीं करूंगा अब मैं हाथ में लेता हूं और uns लिया हूं इसलिए किसी में मेरे पास नोटीश है जो डिजीटी के दोआरा जारी किया है नोटीश और बात मैं किसी का कर रहा हूं वाइन अर बात में कर रहा हूं जो आपका नोटीश एक जारी किया गया पहले से भी जारी किया घया था लेकिन ये 22 तरह कामिन जो कन Phoremus Prention है किलियर कितना नीचे गिरा दिया यह यह कोई पता लगा सकता है ओर इसका कोई पता लगा ही हिने ने सकता यह फ्रती बिस से खाली रहती है मैं गरांटी के साथ कहहंगा कि बैस्थ को उसा होगा जिसका सीट फूल होता होगा क्यों ऐसा क्यों कि यह भी प्रश्ण वाचक्षी है तो इसका बहुत सारे रिजन लोग बता देंगे और मैं च्छमा चाहता हूं उन सभी लोगों से जिनको वीडियो देख करके बहुत अपने आप में गिल्टी फिल होगा अपने आप में सरमिंदी महसूस होगा जो कि इस पर आवाज नहीं उठा रहे हैं और आवाज क्यों को उठाना चाहिए था यह आप अच्छी तरह भली भाती जानते हैं और मैं बता भी देता हूं कि यह आवाज इंस्च्चूट बत्तों वालों को जरुर उठाना चाहिए था आप फ़ला नंबर दूसरा नंबर कि जो बच्टे विद्यार्थी पढ़र रहे हैं विद्यार्थी को भी आवाज उठाना चाहिए था लेकिन बचले नदान हैं इन्हें तो उतना समझ में नहीं आता है लेकिन जो शूत्त च देने के लिए तैयार नहीं है यह हम नहीं आप भी जानते होंगे तो एक नोटीस है बाइस जुन को और नोटीस में लिया हूँ यह फाला कि पहले से भी हो चुका था कि आपका जो एक्जाम होगा ठीक है मैं दिखाद रहा हूं और नोटीस में यह आपका टेल्ग्राम पे भी सेट कर दूंगा टेल्ग्राम का लिंक डिस्विक्शन बॉक्स में दिया हुआ है वहां से पीडियोप देख लिएगा या फिर आप लोग पीडियोप देखी चुके होंगे सारे विद्यारती का यह बहुत पार पीडियोप में सिंट कर दिया हूं आपका एक्जाम जो होगा ठीक है इंजिनेरिंग ट्रेट का भी द्यारती के लिए जो आपका सो नंबर का थियोरिकल पूछा जाएगा तीनों को मिला करके ठीक है तीनों को सभी डिवाइट करूंगा देख सुनिए अब ध्यान से पहले बता देता हूं करा जो कोई ट्रेट लिए सभी ट्रेट के लिए हैं तमाम चितने भी तमाम ट्रेड है सभी के लिए है पीटल ट्रम ट्रेट बेम जाते हैं उतने हैं अपने अपने आपका ग्जाम होगा थिओरि महें 38 को जूँछ रहे हैं नंबर छुड़िए सबसे पहले सबसे पहले भाग मैं लेता हूं ठीक है सबसे पहले तो अब्जेक्टिव किया गया चलिए कोई दिकत नहीं है सभी ध्यारती अब्जेक्टिव कोशन पढ़ रहे हैं थियोर कल हटा दिया गया तो टिक लगाने का किली करने का जरूवत हे इतना थियोरी का बूक आप पढ़िएगा तो जा करके आपको इसमें दो साल का कोर्स है ठीक है एक साल के भी लिजे तो भी कहां नहीं जा सकता है मात्र 38 कोश्चन आपके पूछे जाएंगे आप पढ़ते पढ़ते आप पागल हो जाईए ठीक है क्या है टेंशन किसी को कोई टेंशन नहीं है इतना मोटा कौन पढ़ेगा इंस्चूट वाले थोड़ों पढ़ेंगे विद्यार्थी पढ़ेंगे आप ही न पढ़ेगा जी कि हां इंस्चूट वाले डेक्टर पढ़ रहे है या प्रिंस्पल पढ़ रहे है नहीं यह आपको पढ़ना इतना मोटा बूक से आपको मात्र 38 कोश्चन पुछा जागा आप पढ़ते रहिए कितना पर्सेंटेज आप लाते हैं से ठीक है यह मात्र 38 कोश्चन का आपको कर दिया गया है बताइए दूसरा जो है सबसे बड़ी बात तो यह चलिए 38 मान लेते हैं कोई दिकत में 38 चलिए यह भी हम मान लेते हैं लेकिन सबसे ज़्यदा हद तो यहा अगल नबर नाय जा रहा है तो क्या किया जा रहा है इतनी मोटी किताब में आपको 6 नेंबर का कोश्चन आएगा चेंबर का नहीं आएगा ट्वेल नंबर का नंबर मैंने पहले ही बता दिया कि चाहिए एक कुमा यह कोश्चन 10 नंबर के रख दिए उससे कोई फर्क पंड का देंगे नियम की पुरा बोल रहा ही पूरा मैं नहीं बोल रहा हूं एक साल काहीं बिजिए पुरा पढ़ेगा तो चेंब को अब करके इसका पढ़ कर稀ंट करके एक साल में आपको 25 वह कोश्चन में बताढ़ अँनो उसके बाद मैं चर्चा करूंगा क्या बात है नहीं बात है इंपलाइटी में 25 के साथ केल किया बताईए इतना मोटा बुक पढ़िएगा आपको दहल लुद्य को पूछा जागा कितना कोशन छोग कोशन तो बताइए विद्यार्थी के साथ खेलवाण न किया जा रहा तो क्या किया जा रहा इतनी मोटे मूट सिलिवस तो आप कम नहीं कर दिए सिलेवस तो आप कम नहीं कर दिए सिलेवस भी अगर साथ में कम करते तो माना जाता लेकिन सिलेवस क्यों कम किया जा भाई मात्र पांच सब्जेक्ट है पांच ठो बुक पढ़ना है हमको और उसी में आप लोग रौंद के चल रहे हैं पूरा इंजिनिर राइंग 6 कोशन कभी कोई ऐसा चीज में है बताई तो कहीं पर इतना मोटा मोटा किताब पढ़ेगा बच्चा मात्र उसमें 6 कोशन आएगा कितने बच्चे हैं जो आप कॉमेंट के बताई हमके हमें कि आप 6 कोशन अगर उस बुक में दे दिया जाए तो लड़का चार कोशन भी नहीं बना उब्जीक्टिव कोशन था तो 50 कोशन रखं़ तो अलग जम होता थियोरी का अलग जम ड्राइंक का अलग एकशन होता आप सब कं से कं 50 कोशन का नहीं कर पाएंगे क्यो नहीं कर पाएंगे अच्छे बिद्यार थी जो हमेशा 70% 80% लाते हैं लाते लाते उनको होस्खरा हो जाता है कोभी इस क्वेशन में लीजिए मैट्रिक हो इंटरेट कोभी लीजिए यानि पूरा बुक 100% कोभी विद्यार्थी नहीं बना सकता है तो बताइए कि objective question में 6 question पुछा जाएगा अगर 6 question में एक भी नहीं बना तो विद्यार्थी का क्या हल होगा फेल होंगे कि नहीं होंगे और फेल पास की बात तो छोड़ दीजी कितना लेवल गिरा दिया गया विद्यार्थी कभी पढ़ेंगे अरे ऐसे ही छोड़ दो इसको 6 question तो मात्र सकते हैं इसलिए कि सभी विद्यार्थी जानेंगे पूरा बुक रटेंगे तो 6 question आएगा बताइए कहीं ऐसा होता है कि कम से कम 50 question का भी तो रहता तो विद्यार्थी तीस question 35 question 40 question 45 question attempt करके अच्छे मार्क को सुल्व करकरके अच्छे नमबर ला सकते थे लेकिन 6 question में कितना त विद्यार्थी के लेबल को गिराते जा रहा है मैं तो यही कहूंगा हलाकि कलो के कोई complain करें केस करें उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है कर सकते हैं लेकिन जो हकीकत है मैं आवाज उठाया हूं और मैं बता रहा हूं और तमाम सारे इंटूबर जितने भी हैं मैं सबसे भी करना चाहता हूं कि जितने भी टीचर हैं आप लोग भी गौर करके देखिए क्या मैं सही कह रहा हूं या फिर गलत कह रहा हूं इतनी इतनी मोटी-मोटी किताव इमें छे कोस्टन अगर पुछा जा तो विद्यार्थी का लेवल गिराया नहीं जा रहा तो क्या बढ़ाया जा रहा है अगर बढ़ाया जा रहा है तो आप हमें भी बताएं कि हाँ यह हमारे हिसाब से सही नंबर जो कोशन पुछे जा रहे हैं वह सही है इसमें कहीं क्यों तुरूटी नहीं है आप हमें मोटिफाइब करके से उसका सटिफाइब को करवा दिजिए हमें भरोसा दिला द और बिद्यार्थी लोग भी आप लोग ध्यान दिजिए सोईये मत जागिये आपकी लेबल को गिराया जा रहा है कि कल होके भविस में कोई नहीं पूछेगा आपको इसलिए कि आप अगर आई टे किये हैं अगर कुछ आप जाने ही नहीं कुछ पढ़ेंगे ही नहीं तो क् बिद्यार्थी आइटे करने से कत्रा रहा है राइटे का इंस्टूट का सिट खाली रह जा रहा है क्यों पहले बिद्यार्थी चलते थे कि सिट खाली नहीं अगले में चलो इसमें खाली नहीं अगले में चलो लेकिन अभी क्या हो रहा है हर इस्टूट का यहीं हो चुका ह कि सारे के सारे सीट खाली रह चुके हैं इतने इतने सीट खाली रह चुके हैं कि कह दिये मत बहुत खाली रह चुके मैंने देखा है ऐसा और देख रहा हूं और आप लोग भी देख रहोंगा यह है है तो ध्यान दिया जाए बच्चों के उपर बच्चों का लेवल इतना गि है में मकसद ही था कि भाई को बुक को पूरे पढ़ने दिया जाया उसमें से पूरा कोश्चन पूछा जाया जो कि बच्चे पढ़ करके हाँ आप ध्यान दीजिए किसी चूट में कलास चल रहा नहीं चल रहा पढ़ाई हो रहा नहीं हो रहा इस पर तो कोई देखने वाला न देगा इस बात को करितों को चलिए यहीं तक बाकी आपका comment का इंतिजार रहेगा comment बाद मैं फेर वीडियो aumentar आम आपका comment का इंतिजार है तब तक कि लिए नमसकार जैनड़ धार दोस्तों बाइ फिर मिलते हैं अगळा धौर्स बाइब के साथ चलिए बाई-बाई